Hi guys, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पे। मेरा नाम Janet है। अगर आप लौट के आ रहे हो, thank you आपके लाइक, सब्सक्रिप्शंस, कमेंट्स के लिए, आपके Donations के लिए, आपके फुल ऑन सपोर्ट के लिए। अगर आप पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। Okay, I wanted to do a pickup card, ठीक है। आपके पर्सन, अ, इस वक्त क्या situation में है इसके ऊपर, ठीक है। आप अपने पर्सन को विजुअलाइज करो, ठीक है, एंड चूज़ करो पाइल 1, 2 एंड 3। कुछ देर के लिए, अ, वीडियो पॉज कर लो। 1, 2 एंड 3, ठीक है। मैं ऑलरेडी कार्ड्स शफल कर चुकी हूँ and I start with 1। Let's see क्या कार्ड्स हैं। Transformation reversed, five of pentacles upright, emperor and ace of cups. Okay, आपका पर्सन स्ट्रेट अप इस वक्त, अ, स्टैग्नेंट, स्टैग्नेंसी में है। It's like आपसे सेपरेशन में जाने जाते ही, लाइक आप दोनों का ब्रेकअप होते ही वो स्टैग्नेंट हो गए थे। I feel there is, there is a, there is a feeling जैसे कि कुछ मिसिंग है, कुछ मिसिंग है। It's like, uh, एक होता है ना, एक पिक्चर को कंप्लीट करने के लिए जो एक, um, या किसी भी काम को पूरा करने के लिए एक जो फील आता है, एक, एक जो पर्पस उसमें ऐड होता है, ये पर्पस जैसे लैक कर रहा है इस situation में, ठीक है ना। एक इमोशनल, एक स्पिरिचुअल एस्पेक्ट इसमें, अ, मिस हो रहा है इस एम्परर के लाइफ में। तो आप वेरी मच एक मैस्कुलिन एनर्जी के साथ डील कर रहे हो, ठीक है, जो पास्ट में ट्रांसफॉर्म नहीं होना चाहते थे एंड इसलिए आपको वर्कआउट करना पड़ा, ठीक है। And it was very painful, uh, separation आप दोनों के बीच में, बट now आप एक्चुअली ये कप आपका पर्सन एटलीस्ट आपको ऑफर करना चाहते हैं एंड I feel आप भी कहीं ना कहीं, uh, इस बात के लिए अंडरस्टैंडिंग रख रहे हो इस वक्त कि, uh, you know हमने सब तो करके देख लिया है, बट ये जो एक मिसिंग एलिमेंट है ना, ये सिर्फ एक दूसरे के प्रेजेंस से ही कंप्लीट किया जा सकता है, ठीक है ना। I get some messages हमारे मैजिक बॉक्स से भी।
मैजिक मुख से भी मैं मुझे दो तीन मैसेजेस ड्रॉ करना, विल सी क्या क्या अगर नाम अगर निकल के आता है तो। ओके, इतना काफ़ी होगा। I dropped my ego, my fears, my worries, looked in the mirror, in the eyes and I saw you seated in me. Exactly. ये this is an evolved masculine जिसके साथ आप डील कर रहे हो। पास्ट में वो ट्रांसफॉर्म नहीं होना चाहते थे, इसलिए ये सेपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो गया था। इट्स लाइक ये सेपरेशन ही कहीं ना कहीं आप दोनों के ईगो डेथ का रीज़न बना है, ठीक है ना। और आपका पर्सन कह रहे हैं कि उन्होंने अपने ईगो को ड्रॉप कर दिया है, ठीक है, उसे डिज़ोल्व कर दिया, अपने डर का उन्होंने सामना किया है। एंड उन्होंने जब अपने आप को आईने में देखा ना, तो अपने खुद की आँखों में उन्हें आपकी छवि नज़र आई। So we have Kajal, name Kajal, आप या आपका पर्सन का नाम हो सकता है। We have Malkeet, M A L K E E T, Malkeet. Angel number 3070, आप गूगल कर लेना, ठीक है। Angel number 3070। Aparna, Zain, Z A Y N, Zain. Lack of communication, exactly आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन की बहुत इशू है बिकॉज इट्स ब्लॉक्ड, ठीक है ना। कौन पहले फ़ोन उठा करके कॉल करेगा, ये अभी भी आप दोनों के बीच में एक इशू बना हुआ है। I want to come back, exactly ये पर्सन वापस लौट के आना चाहते हैं, ठीक है, कम्युनिकेट भी करना चाहते हैं। This person has a lot of emotions for you, ठीक है ना। अपना कप आपको ऑफर करना चाहते हैं, बट ये आइज ब्रेक करने में उन्हें बहुत प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है ना। Work on your dreams against all odds, exactly this is your energy. It's like लोगों को लगा नहीं था कि आप वॉकआउट कर जाओगे या आपकी जो भी सपने हैं जिन पर उन्होंने कभी हंसा, उन्होंने मजाक उड़ाया था, आप एक्चुअली वर्कआउट करके उन सारे सपनों को सच कर दोगे। इनफैक्ट इस एम्परर के आसपास के लोग भी इन्होंने इन्हें हमेशा ऐसा ही लगा था कि यू नो नहीं, ये इस कनेक्शन की तरफ मूव नहीं करेगा, इसमें तो बहुत ईगो है, uh, ये किसी पैसे वाले के साथ ही रह, रहेगी या रहेगा या something like that. But then इनके बहुत ही करीबी को आई एम हियरिंग कुछ दो तीन लोग हैं जिन्हें कहीं ना कहीं अंदाज़ा था कि ये एम्परर के दिल में आपके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स हैं जो वो छुपा ज़रूर रहे हैं, लाइक अपने आप से भी वो छुपा रहे हैं और वो विश कर रहे थे कि ये सारे इमोशंस कभी बाहर ना आए, क्योंकि अगर ये बाहर आने लगेंगे तो ऑब्वियसली जब दो लोग एक दूसरे के पास आना चाहते हैं, एक दूसरे के लिए वो फीलिंग्स रखते हैं, तो उन्हें दूर नहीं रखा जा सकता है। They will come together, right. तो इनके आसपास वाले यही कोशिश कर रहे थे कि इन इनके मन में दबे हुए जो इमोशंस है ना वो दबे हुए ही रह जाए, वो बाहर ना आए, ठीक है ना। एंड इन्हें नहीं लगा था कि ये कभी भी अपने इमोशंस को ऑनर करेंगे, बट जैसे सिचुएशंस प्ले आउट हुए, ठीक है ना, धीरे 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 अल्टीमेटली उन उनके सारे रास्ते उन्हें अपने ही रियलिटी तक लेकर के गए, इस एम्परर को लेकर के गया। And this person is like no, I need to get back to this person, ठीक है ना। देन लास्ट मैसेज ये है कि they come from a long line of family that does dark magic. Fear not, your angels have separated you from them and will protect you no matter what. Stay obedient to divine. Exactly. आपके मैस्कुलिन ऐसे एक फैमिली से बैकग्राउंड कर, बिलोंग करते हैं जहाँ पर डार्क मैजिक बहुत यूज़ हो चुका है। ये लोग एक्टिवली इसे यूज़ करते आए हैं। लाइक like अगर आप इनकी पास्ट की स्टोरीज़, अगर आपको इनके पूर्वजों की कहानी पता होगी तो ये डार्क मैजिक, स्पेल वर्क, जादू टोना टोटका ये लोग कर चुके हैं, ठीक है ना। अभी हो सकता है कि उनके रीसेंट उनका जो अभी का जो जनरेशन लाइक ग्रैंडफादर, फादर और आपका पर्सन, ये जो तीन जनरेशन है, ये प्रॉब्ली एक्टिवली इसका इस्तेमाल नहीं करते होंगे, पर they somehow do possess that gift जहाँ पर वो कभी भी इसमें टैप इन कर सकते हैं एंड एक्टिवली इसे प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। एंड इनकी माइंड इतना स्ट्रॉन्ग है कि वो किसी के बारे में अगर ध्यान से ज़्यादा सोचे ना तो उसके ऊपर वो स्पेल वर्क भी कर सकते हैं। एंड इसका असर आपके ऊपर हो रहा था, आपके कनेक्शन पर भी था और आप पर भी हो रहा था, ठीक है ना। एंड इसलिए आपके एंजल्स ने आपको वहाँ से हटा दिया ताकि इनके जो इट्स काइंड ऑफ कि ये इस चीज़ को एक्नॉलेज नहीं करते हैं एंड उन्हें बिकॉज़ इनके अंदर इतनी टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी एंड फेमिनिटी रह चुकी कि ये अपने गिफ्ट्स का प्रॉपरली इस्तेमाल नहीं करते एंड लोगों को वो चोट पहुंचा देते हैं। तो आप भी यहीं यहाँ पर कहीं ना कहीं टारगेट हो जा रहे थे, ठीक है। बीइंग एन इनोसेंट पर्सन, उन उनका ये जो भी गिफ्ट था वो समहाउ अगर आपके ऊपर बहुत, आपको लेकर के बहुत ज़्यादा सोचते थे या कुछ गड़बड़ वो लोग अपने दिमाग में सबकॉन्शियसली वो कुछ करते थे तो उसका डायरेक्ट असर आपके ऊपर हो रहा था, ठीक है ना। आपके ऊपर भी हो रहा था, आपके पर्सन के ऊपर भी हो रहा था। एंड इसलिए आपके एंजल्स ने आपको वहाँ से हटा दिया ताकि इनका जो भी पागलपंती है ना, जब तक ये खुद अपने गिफ्ट्स को एक्नॉलेज करके अपने आप को क्लेंस करके चीज़ों को अलाइन नहीं कर देते, तब तक आप वहाँ पर नहीं जा सकते, या फिर आपका पर्सन जब तक अपने आप को सुधार नहीं लेते और अपने गिफ्ट्स का गलत इस्तेमाल, ऐसा होता है ना कि जब कोई एक इंसान अच्छा हो सकता है बट then जब उसे बहुत गुस्सा आने लग जाता है, उसकी ज़ुबान से बहुत सी बातें निकल जाती है, वो बहुत टॉक्सिक चीज़ें सोच लेता है और फिर वो सारी एनर्जी अगर वो आपके तरफ डायरेक्ट कर दे तो ऑब्वियसली आपके ऊपर तो असर करेगा ना, राइट। सो इट्स लाइक जैसे एनर्जीज आप लोगों के बीच में इंटेंस हो रही थी ना, समवट आपके पर्सन की फैमिली, आपका पर्सन खुद भी, ठीक है ना, आपको लेकर के इतना हाइपर तरीके से सोच रहे थे कि ऑटोमेटिकली उनकी ये जो गिफ्ट्स है ना, कहीं ना कहीं ये बुरा असर कर जा रहा था, गलत हो जा रहा था। यहाँ पे आप हर्ट हो जा रहे थे, आपका पर्सन हर्ट हो जा रहे थे, ये कनेक्शन काइंड ऑफ थोड़ा कर्स्ड काइंड ऑफ हो जा रहा था, ठीक है ना। इसलिए आपके एंजल्स ने आपको वहाँ से हटा दिया ताकि इन्हें अलग से पहले इन्हें सोबर किया जा सके और उसके बाद आप रीयूनियन में आ सको, ठीक है ना, और इसका असर आप पर ना हो। Let's get one closing message for you. मेरा डेक कहाँ चला गया? One closing message for my pile one please. Yup, या लिसन, आपका पर्सन इस वक्त सारे इन टॉक्सिक पैटर्न्स को तोड़ रहे हैं, ठीक है, एंड अच्छी एनर्जीज को रिसीव करना सीख रहे हैं। इट्स लाइक वो ऐसे बंदिशों में थे ना, ऐसे कंडीशनिंग में थे जहाँ पर उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे कि बहुत सी चीज़ें वो करना चाहते हैं पर वो नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि उनके घर वालों ने उन्हें मना किया है या उनका ईगो इतना बड़ा है कि हम ये नहीं कर सकते, जबकि वो अंदर ही अंदर मरे जा रहे थे वो सारी चीज़ें ट्राई करने के लिए, प्रॉब्ली आपके पास रहने के लिए, अपने करियर को परस्यू करने के लिए, बट वो कर नहीं पा रहे थे। बैठे बैठे दूसरों के ऊपर अपनी इनसिक्योरिटीज़ प्रोजेक्ट करते होंगे, अपने सैडनेस को प्रोजेक्ट करते होंगे, दूसरों के ऊपर जेलस खाते होंगे, सेइंग कि अगर जैसे कि आप, ठीक है ना, आप वो करते हो जो आपका मन करता है, आप अपने दिल की बात सुनते हो, आप अपने सारे कंडीशनिंग को तोड़ के आप वो कर रहे हो जो जिसके लिए आपने जन्म लिया है, ठीक है ना, आप अपने पर्पस को पूरा कर रहे हो। एंड ये लोग नहीं कर पा रहे थे, ये नहीं कर रहे थे, लेट्स जस्ट से आप, आपका पर्सन नहीं कर रहे थे, ठीक है ना, क्योंकि वो ऐसे बातों में उलझ रहे थे सेइंग कि मैं ये नहीं कर सकता, मुझे वो सूट नहीं करता है। और दूसरी तरफ जब वो आपकी तरफ देख रहे थे कि आप, आप ये इन सारी चीज़ों पर ध्यान नहीं दे रहे हो, you are just following your heart, तो उन्हें कहीं ना कहीं आपसे थोड़ी जेलस भी फील हो रही थी कि आप कर पा रहे हो और वो नहीं कर पा रहे। So now your person is like ये सब फालतू बातें हैं, लेट्स जस्ट डू, एक ही ज़िंदगी है and let's just break this conditioning, क्योंकि ये अब हमारे लिए नहीं, हमारे खिलाफ काम कर रहा है, ठीक है ना। So they are redoing those rules and regulations.
ठीक है ना। इट्स लाइक वो लिटरली अपने खुद के थॉट पैटर्न्स, अपने, अम, उनकी जो भी नीतियाँ हैं बैठ बैठ के वो जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करते थे, जो भी उनका मान्यता था, वो सब वो लिटरली उन्हें रीडू कर रहे, रीशफल कर रहे, ताकि, अ, वो तरीके से चीज़ों को लाइक पॉजिटिव तरीके से वो चीज़ों को कर सके और ना कि जो रूल्स और रेगुलेशन उनके भले के लिए था वो उनके खिलाफ काम करे, ठीक है ना। Let's just do my pile number two. Pile number two जिसने ये ब्लू चुना था, blue pen. Okay, we have the mind fuck card. <laughs> मैं इसे माइंड फक ही कहती हूँ, ठीक है। We have psychic attacks, okay, and cards में आए हैं we have nine of pentacles, page of pentacle and we have the eight of pentacle. इस वक्त आपका पर्सन अपने पैसे के ऊपर बहुत काम कर रहे हैं एंड जितना वो अपने काम पर ध्यान दे रहे हैं ना, कोई है उनके आसपास उनके एनर्जी में जो उन्हें बहुत डिस्टर्ब कर रहा है, ठीक है ना। बहुत ज़बरदस्त तरीके से उन्हें डिस्टर्ब किया जा रहा है। बाबू रे, बहुत ज़बरदस्त तरीके से उसे डिस्टर्ब किया जा रहा है, like kind of, uh, doubt create करने की कोशिश कर रहे हैं ये लोग, सेइंग कि यार ये तेरे पास इतना, तू क्यों इसको रीस्टार्ट कर रहा है, तेरे पास बना बना ये सारी चीज़ें हैं, क्या ज़रूरत था तुझे एक न्यू स्टार्ट करने की। हाँ, तू अगर जाएगा तो तुझे यू नो ग्राउंड ज़ीरो से स्क्रैच से स्टार्ट करनी होगी, आ, तेरा कोई साथ नहीं देगा। तो बेसिकली लोगों ने आपके पर्सन का साथ छोड़ दिया यहाँ पे एंड वो बैठे बैठे कोशिश कर रहे कि आपका पर्सन जो भी अपने लिए बिल्ड करे ना, वो उन्हें इंटरफेयर करे उसमें एंड उनके मनोबल को तोड़े, उनके सेल्फ इस्टीम को चोट करे। So your person is going through a lot right now, pile number two, ठीक है ना। I get into the box and see कि और क्या यहाँ पर मैसेजेस हमारे लिए आते हैं, ठीक है। But your person is working really hard अपने पेंटिकल्स के ऊपर, अपने स्टेबिलिटी के ऊपर, ये एकदम कंफर्म्ड है, ठीक है ना। वी हैव लाइटर, तो आपका पर्सन स्मोक कर सकते हैं, ठीक है, your person might be a smoker. I hate you and admire your glow and strength and I can't explain exactly. ये एक्चुअली आपके पर्सन की जो कार्मिक्स है ना, ये आपके पर्सन पर इस वक्त बहुत अपना गुस्सा और अपना हेट्रेड प्रोजेक्ट कर रहे हैं, लाइक बहुत, ठीक है ना। आपका पर्सन जैसे जैसे अपने कदम आगे बढ़ा रहे और अपने लिए चीज़ों को बिल्डअप कर रहे हैं ना, इन ये लोग देख रहे हैं, उन्हें एडमायर कर रहे हैं कि हाँ, you know हमें लगा था घर का ही झगड़ा है, दो दिन में गुस्सा ठंडा होते ही ये वापस आ जाएगा, बट देन <clears throat> आपका पर्सन वापस आए नहीं, उल्टा आपका पर्सन मन लगा करके अपने आप को रीबिल्ड करने में पूरा अपना एनर्जी उन्होंने डाल दिया है एंड उनका फोकस उन कोई हिला नहीं पा रहा है इस वक्त, ठीक है ना। सो उनका ये जो स्ट्रेंथ है कुछ कर गुजरने की, कुछ अपने लिए करने की, तो उनका उनके स्ट्रेंथ को लेकर के उस उनके कार्मिक्स कह रहे हैं कि वो लिटरली एडमायर करते हैं, ठीक है ना। We have the name Payal, we have fish. आपका पर्सन नॉन वेज ईटर हो सकता है, फिश, या आपके पर्सन के पास I am hearing gold fish हो सकता है, लाइक उन्हें फिशेज एक्वेरियम रखने का शौक हो सकता है, ठीक है। वी हैव डिसबैलेंस्ड, या your पर्सन, बोल तो रही हूँ, या आपके पर्सन को कांस्टेंट यू नो अटैक्स उन, उन्हें उनके तरफ एक्सटेंड किया जा रहा है ताकि वो अपने आप को बिल्ड ना कर सके। वी हैव हीलिंग, आपका पर्सन कॉन्स्टेंटली हीलिंग चूज करे, he is a chosen one just like you. ये मुझे एक मैस्कुलिन एनर्जी लग रहा है, might be a feminine but मुझे ये मैस्कुलिन एनर्जी लग रहा है, like male in a male body, ठीक है ना। मुझे एकदम यहाँ पे स्ट्रॉन्ग मैस्कुलिन एनर्जी मिल रही है, लाइक एकदम डिवोटेड कि नहीं मुझे अपने लिए अपना फाउंडेशन बनाना ही है, ठीक है। Creating new reality by being you, exactly आपका पर्सन लिटरली अपनी रियलिटी को इस वक्त एम्ब्रेस करे। आई विल नॉट से कि आपका पर्सन एकदम हाई लेवल पे है। पाइल वन में एम्परर एनर्जी निकल के आया था, तो that's a pretty experienced person, but pile number two, your your person is still in the initial stages, वो अभी भी चीज़ों को फिगर आउट कर रहे हैं, ठीक है ना। एकदम इसकी एनर्जी कैसी है पता है, टीनेजर वाली, जो एकदम स्टार्टिंग में, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप, आपका पर्सन का दिमाग टीनेजर जैसा है, बच्चा दिमाग है, no I am not saying that, I am saying कि उन उन्होंने अभी अभी काम करना स्टार्ट किया, it's like within like two years, one to two years, ये ज़्यादा वक्त नहीं हुआ है, तो अभी भी ये इनिशियल स्टेजेस में है। He lied, she lied, we are separated. Okay, अगर आपका, आप सोच रहे थे आपका पर्सन किसी को डेट कर रहे हैं, किसी के साथ रिलेशनशिप में है या समथिंग, उनके बीच में सेपरेशन हो चुका है बॉस, क्योंकि ये जो भी पर्सन है ये उन्हें अटैक कर रहे थे, वो उन्हें ध्यान नहीं लगाने दे रहे थे, उन्हें डिस्ट्रैक्ट किए जा रहे थे। तो इट्स लाइक उन्होंने रिलेशनशिप्स को इस वक्त छोड़ सिर्फ अपने काम पे ध्यान देना उन्होंने चुन लिया है। यहाँ पर बहुत सारे ब्लेम गेम्स चल रहा था, ही सेड she said वाला। We have the white car, तो आपका पर्सन का कोई वाइट कार हो सकता है या आपके पर्सन का कार्मिक का वाइट कार हो सकता है। आई फील कि इनके बीच में गाड़ी में कोई ज़बरदस्त फाइट हुआ है।
You know पैसा खर्चा को लेकर के एंड ऑल that stuff. इस कार्मिक ने शायद आपके पर्सन को ना यहाँ पे, अ, शायद नहीं, आपके पर्सन को लिटरली इंसल्ट किया होगा पैसे को लेकर के कि तुम तो इतना कुछ खास हो नहीं and all that stuff, like literally उनकी ईगो को ब्रूज कर दिया। We have Aijaz, A I J A Z, Aijaz. We have Nitya, Nitya, N I T Y A. Yeah, we have the name Nitya last, ठीक है। मुझे इससे कैसी वाइब आ रही है पता है, ये अचानक से फूफू एंड लिजू जो भौंकने लगे हैं ना, इट इट फील्स लाइक आपका पर्सन काम कर रहे काम कर रहे काम कर रहे, एकदम से आउट ऑफ द ब्लूम ये कार्मिक्स उन पर अटैक बोल देते हैं। एकदम आउट लाइक सो रहे, सोते सोते बीच रात को साइकिक अटैक भेज देते हैं, या फिर दिन के बीच में वो काम कर रहे हैं एंड करते करते अचानक से एक साइकिक अटैक आ जाता है एंड आपका पर्सन ऐसे उन्हें पागल पागल जैसे फील होता है, इस अटैक से उन्हें ऐसे पागल पागल जैसे फील होता है। मेरा ये ये एरिया पूरा पेन कर रहा है। So this is more like उन्हें कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं, उन्हें आ, उनकी एनर्जी रीडायरेक्ट करने की कोशिश करते हैं। इट्स लाइक आपका पर्सन क्योंकि आप इन सारे लोगों से हट करके सिर्फ अपने काम में अपना सारा फोकस डाल दिया, तो उनकी सारी एनर्जी भी सिर्फ इस काम पे ही जा रहा है, जो वो बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं ना उसी में ही जा रहा है, ठीक है ना। तो इन लोगों को कोई एनर्जी मिल नहीं रहा है, तो वो ज़बरदस्ती आपके पर्सन को परेशान करके, तंग करके, ठीक है, अटैक करके, किसी तरह कमज़ोर करके, उनके ऑर्डर फील्ड में ऐसे होल्स बना के समहाउ उनकी एनर्जी को खींचने की कोशिश कर रहे हैं। That's what they are doing. Let's get one closing message over here. मैंने एक कहा था, I'm not gonna take so many cards, but <laughs> yeah, we have creativity and reversed. वो लिटरली आपके पर्सन की क्रिएटिविटी पर टारगेट कर रहा है इस। या आपके पर्सन को एक्टिवली हीलिंग दो बार आया है। सो आपका पर्सन एक्चुअली अगर वो अपनी क्रिएटिविटी को ओपन करेंगे ना, वो जितना अपनी क्रिएटिविटी पर ध्यान देंगे उन्हें उतना ज़्यादा हीलिंग रिसीव होगा, ठीक है। तो ये काम करके भी, काम करते करते भी उनकी हीलिंग चालू है, ठीक है ना, because your person is making active choices अपने लाइफ को, अपने आप को सुधारने का। एंड ये लोग लिटरली उनके क्रिएटिविटी पे हमला बोल रहे हैं ताकि आपका पर्सन बार बार करके रिजेक्ट हो जाए। पकड़ लो जैसे कि अगर वो कोई म्यूज़िक आर्टिस्ट है, ठीक है ना, एंड वो कोशिश कर कर रहे हैं कि कोई उनके गाने को सुने नहीं, ठीक है, एंड सब उसको रिजेक्ट कर दे, कोई उसे एक्नॉलेज नहीं करे, उसको रिकग्निशन नहीं दे, ठीक है ना। एंड पर्सनल लेवल पर भी उन उन्हें ऐसे बातें सुनाई जा रही है जहाँ पर उस उसे खुद ही अपने ही टैलेंट पर भरोसा ना हो, ठीक है ना। एंड दे ट्राइंग ताकि आपके पर्सन अगर पकड़ लो लिखते हैं, लिरिक्स लिखते हैं या स्टोरी लिखते हैं समथिंग, वो रह रह के डिस्ट्रैक्ट हो जाए और उन्हें एग्जैक्ट शब्द ना मिले या प्रॉपरली वो उन्हें लिखते लिखते बाहर कोई झगड़ा शुरू हो जाए, ठीक है ना। वो इट्स लाइक वो ज़बरदस्ती रूम के अंदर आकर के झगड़ा शुरू कर देते और आपका पर्सन भूल ही जाते कि वो लिख क्या रहे थे। वो इतना मेंटली डिस्टर्ब्ड हो जाते कि अब और उन्हें वो प्यार भरे शब्द अगर वो पकड़ लो कोई म्यूज़िक बना रहे थे या समथिंग, वो और उन्हें ध्यान में ही ना आए कि वो लिख क्या रहे थे, पूरा डिस्ट्रैक्ट हो जाए। दीज आर एक्टिव अटैक्स जो आपके पर्सन पे हो रहा है। एंजल्स आर सेइंग कि उनके लिए प्रेयर करो, उनके लिए प्रेयर करो ताकि प्रेयर हमेशा you know काम में आ जाता है। You don't have to interfere, just prayer करो कि जब उन्हें हेल्प की ज़रूरत पड़े ऐसे टाइम्स पे तो एंजल्स हमेशा उनके साथ, उनका साथ देता रहे, ठीक है ना। जब आपका पर्सन ऐसे अंधेरे में खो खो रहे हैं, उन्हें डिस्टर्बेंस हो रही है, प्रॉब्लम हो रही है, तो <clears throat> वो अपना विश्वास ना खो, उनका इनर स्ट्रेंथ बना रहे, ठीक है। Let's get to pile number three. We have experience reversed, we have Queen of Pentacles, we have Seven of Cups reversed, we have Four of Pentacles upright, and we have the Hangman. Okay. Okay, first and foremost मैं कहूँगी कि आपके पर्सन अभी भी किसी कार्मिक uh, situation में है, ठीक है, एंड इट्स लाइक इमोशनली उनके बीच में अभी भी देर देर आर कोई टकरार चल रहा है उनके और उनके कार्मिक्स के बीच में। इट्स लाइक उनकी शादी किसी स्टेबल पर्सन के साथ हुई है, somebody who looked very stable, ठीक है ना, बिकॉज Queen of pentacles, somebody जो अपने पैसे को लेकर के बहुत स्मार्ट है, ठीक है ना, एंड शी इज़ अबंडेंट, वो अपने आप में बहुत अबंडेंट है, अपने ये बहुत पर्सन अपने आप में बहुत स्टेबल भी है, इसे पैसे की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। तो आपका पर्सन इस, इस कार्मिक के साथ उसके पैसे और स्टेबिलिटी के चलते वो कांटेक्ट में आए थे, ठीक है ना। ये सेवन ऑफ कप्स अगर अपराइट आता मैं कहती कि इन दोनों के बीच में प्रॉब्ली शादी भी हुई है, but then this is more like, uh, एक लेसन है जो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। कुछ है जो यूनिवर्स आपके पर्सन को और इस कार्मिक को सिखाने की कोशिश कर रहे हैं, बट वो सीख नहीं रहे, they are not getting it yet, ठीक है ना। We have the hangman. आपका पर्सन एक्चुअली अप, अपने इनर वर्ल्ड को भी ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो एक, उनकी कोडिपेंडेंसी है ना, कि उन्हें लगता है कि वो अगर एक्सटर्नली उनके साथ कोई ना हो तो वो एकदम बेकार हो जाते, वो चल नहीं सकते अकेले। ये जो एक कोडिपेंडेंसी है वो उसे सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है ना। And your person will, I am hearing, land up leaving this situation because ये स्टेबिलिटी होने के बावजूद भी वो हैंगमैन की तरफ मूव करे। दैट मीन्स कि वो ट्रांसफॉर्मेशन को ही चुनेंगे। इट्स लाइक वो ट्रांसफॉर्म भी होना चाहते हैं बट अपने स्टेबिलिटी को भी लूज़ नहीं करना चाहते। दो नाव में पैर रख करके चलना चाहते हैं आपका पर्सन। मैं नहीं कह रही, it's just the energies, don't shoot the messenger, don't don't shoot the messenger. मैं एक्चुअली यहाँ पर इस एनर्जी से ये कह सकती हूँ कि आपके पर्सन में ना आत्मविश्वास की बहुत कमी है। पाइल थ्री बहुत कमी है। Pile number two, pile number two में आत्मविश्वास की कोई कमी नहीं थी। दे लाइक जितना भी प्रॉब्लम क्यों ना हो, कितना भी साइकिक अटैक्स क्यों ना हो, I will still still do it, ठीक है ना। बट देन आपका पर्सन का सिचुएशन ऐसा है कि वो कर गुजरने वाली एनर्जी उनमें अभी तक एग्जैक्टली उस तरीके से बिल्टअप नहीं हुआ है। Okay, I should, that should be enough.
We have moon energy heals our emotion, emotional body, work with water. Exactly. इस वक्त आपके पर्सन को मून साइकिल के आसपास उनके साथ कुछ सिचुएशंस हो, होने वाले हैं। देखो हीलिंग का मतलब है कि कुछ पुराने घाव कुरेदे जाएँगे बॉस, ताकि वो सरफेस हो, ठीक है ना, क्योंकि वो इस एक्सपीरियंस को, एक्सपीरियंस की तरह वो इस लेसन को सीख नहीं रहे ना, इसलिए यहाँ पर, अ, कार्मा भी ज़बरदस्त तरीके से प्ले आउट होगा। इट्स, इट्स नॉट इवन कि, अ, इट्स नॉट इंस्टेंट कार्मा कि आपने कुछ किया और सामने से आपको कोई कार्मा मिले। This is more like accumulated actions की बहुत सारे यहाँ पर एक्शंस लिए गए हैं और वो सब कुछ एक साथ बिल्टअप होकर के एक बार ब्रेक करेगा, जस्ट लाइक द टावर, ठीक है ना। We have some people don't learn, they have sold their soul. Exactly आपका पर्सन, ये आपकी सोच है आपके पर्सन को लेकर के, सेइंग कि, अ, कुछ लोग कभी नहीं सुधरते, कभी नहीं सीखते हैं। And your person is not learning, you, you are right, you are right. वो अपने इस को डिपेंडेंस को हील कर ही नहीं रहे, ठीक है ना। वी हैव सैजिटेरियस, तो आप ही आपका पर्सन सैजिटेरियस हो सकते हो। वी हैव फॉरगिवनेस। <clears throat> आपके लिए यहाँ पर एडवाइस यही है कि आप, अ, इस पर्सन की इमेच्योरिटी को फॉरगिव करो, accept that probably this person is not meant for you, या इस टाइम के लिए आपको इसे जाने देना होगा, बिकॉज आप एक इमेच्योर पर्सन के साथ नहीं रह सकते इस तरीके से जो आधा अधूरा आपके साथ हो, right. So you can move forward. We have curses of poverty and long struggles. Exactly, listen, your person एक ऐसे फैमिली से बिलोंग करते हैं जो सैडली इन्हें इन, इन पर कर्स है, इनके अबंडेंस के ऊपर कर्स है। ये गरीब रहने वाले हैं, ठीक है। इट्स लाइक उन्होंने पास्ट लाइफ में कुछ किया था या इनके एंसेस्टर्स ने कुछ किया है। आई वुड से इनके एंसेस्टर्स ने कुछ ऐसा किया है जिसकी वजह से उनके ऊपर ये कर्स आया, ठीक है ना। अब इन सबके पास मौका था तरीके से पैसे कमा करके अपने पापों को यू नो फॉरगिवनेस रिसीव करके अपने आप को ठीक से स्टेबलाइज करना, ठीक है, तरीके से पैसा कमाना वो कर सकते थे, पर आपका पर्सन अभी तक उन्होंने ऐसा अच्छा कुछ किया नहीं है। दे आर स्टिल ट्राइंग कि वो ऐसे क्वीन ऑफ पेंटिकल वाली एनर्जी जिनके पास ऑलरेडी बना बनाया हुआ यू नो वेल्थ है, वो उनके साथ अपने आप को लीच की तरह चिप चिपक के उनका खून चूसते रहे, लाइक लिटरली। <clears throat> And you are not like that, ठीक है ना। तो आपकी अगर इस पर्सन के साथ पहले शादी हो चुकी थी या आप जब मिले थे ये ऑलरेडी मैरिड थे, व्हाटएवर जो भी आपके फीलिंग्स है इस पर्सन को लेकर के, आपको इस चीज़ को लेकर के दोबारा सोचना चाहिए कि उनका जो इंक्लिनेशन है ना वो अपने आप को सुधारने का नहीं है, बल्कि क्विक फिक्स लाने की कोशिश करते हैं। एंड इससे उनका बैड कार्मा और भी ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है ना। अगर आप उनके साथ डील करोगे ऐसे लोगों के साथ तो इनका कार्मा आपके ऊपर भी रब अप रब ऑफ होगा। लाइक यूनिवर्स अगर उन्हें कुछ देना नहीं चाहते क्योंकि उनके उनके इतने बैड कार्मास है, अब अगर आप उन्हें फाइनेंशियली हेल्प कर रहे हो या वो आपसे ले सकते हैं या something like that, emotionally blackmailing करके एंड ऑल that stuff, तो यूनिवर्स आपको भी देना बंद कर देंगे क्योंकि यूनिवर्स नहीं चाहते कि उन्हें और कोई भी बेनिफिट मिले। तो उनके साथ साथ अब आप भी इस पॉवर्टी कॉन्शियसनेस का एक शिकार बन जाओगे। Your words haunt me till I acknowledge them. I stopped running. I realize my misunderstandings. Exactly. Probably आपने इस पर्सन को कॉल आउट किया था इनके बिहेवियर्स के कि क्या तुम्हें अपने ऊपर इतना भरोसा नहीं है कि तुम अपने खुद के काबिलियत से तरीके से पैसा कमा सको, तुम क्यों पैसे वालों के पीछे भाग रहे हो? एंड ये शॉर्टकट में कम टाइम पे ज़्यादा पैसा कमाने का ये पागलपंती क्या है? Because if you do earning money in a wrong manner, ठीक है, आप दूसरों का चुरा करके, दूसरों का मार करके या गलत तरीके से अगर पैसा कमा रहे हो, चोरी का पैसा ठहरता नहीं है बस, इससे बैड कार्मा और बढ़ता है। ऑलरेडी ये लोग पॉवर्टी कॉन्शियसनेस में है, इनके ऊपर ऑलरेडी कर्स है और उस कर्स को वो और ज़्यादा ब्लो अप करे out of proportion. I hide, या ये आपका पर्सन खुद ही भागते रहते हैं। It's like like वो चाहते हैं कि लोग उनकी रिस्पेक्ट करें, उन्हें ऑनर करें, बट फिर <clears throat> it's like उन्होंने काफ़ी लंबे समय तक, अगर आप इस पर्सन के साथ आपकी शादी हुई थी, ठीक है, या आप क्लोज आपने इस पर्सन के साथ अपने टाइम स्पेंड किया है, इन्होंने इस इस शॉर्टकट में पैसा कमाने वाले इस, इस टेंडेंसी को वो आपसे भी छुपाने की कोशिश की होगी, ठीक है ना। बट it's like ये दिख गया, आपको दिख गया, दूसरों को दिखने लगा है, ठीक है। I feel कि इन आ, इसके कोई नेबर था जिसने आपको इस बारे में वार्न किया था कि बेटा तुम इससे मिक्स कर रहे हो, थोड़ा संभल के करना, ठीक है ना। पर कोई इनकी रिस्पेक्ट नहीं करता, कोई इन्हें ऑनर कैसे करेगा अगर कोई ऐसे पागलपंती करते तो। She is a bitch, okay. So यहाँ पर जो क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है, जो उन्हें एक्चुअली फाइनेंस कर रहे हैं, वो खुद भी कम सियानी नहीं है।
ठीक है ना। They actually all belong kind of the same toxic mentality एक साथ में, ठीक है ना। तो यहाँ पर ज़ोरदार सौदाबाजी हो रहा है कि तुम मुझे ये दो, मैं तुम्हें वो दे दूँगा, and your person is completely उस बंदी के ग्रिप में है। आपका बंदा वही करेगा या आपकी बंदी वही करेगी जो ये क्वीन ऑफ पेंटिकल्स उसे कहेंगे, क्योंकि उन्हें उससे पैसा मिल रहा है। स्लेवरी नहीं होता, आपका पर्सन स्लेव बन चुका है। I am not the one you are thinking about. ये आपके लिए मैसेज है सेइंग कि ये पर्सन आपके लिए नहीं बना है, ठीक है ना। वी हैव बुलिंग, इस पर्सन ने ज़बरदस्त आपको बुली किया था एंड ये क्वीन ऑफ पेंटिकल्स उन्हें बुली करते हैं क्योंकि उसका अपर हैंड है ना, क्योंकि वो पैसे दे रही है एंड आपका आपके पर्सन इज ऑब्लिगेटेड, तो वो जो भी करती है आपका पर्सन सर झुका के उसके सारे मिसबिहेवियर्स को एक्सेप्ट करते हैं। So they are kind of torturing each other. True love heals and it demands freedom from all negativities. You work so hard, you must know I worked hard with you too. Right. So this is like your person is like सच्चा प्यार ना, freedom. I, I don't feel कि आपके पर्सन ने एक्चुअली आपके साथ यहाँ पर काम किया है, बट ये आपको अप्रिशिएट ज़रूर करते हैं, सेइंग कि सच्चा प्यार एक दूसरे को हील करता है, वो फ्रीडम डिमांड करता है नेगेटिविटीज़ से, राइट। और आप इतना मेहनत कर चुके हो, आपका पर्सन एक्चुअली इस बात को एक्नॉलेज कर रहे हैं, ठीक है। And your person is like मैंने भी मेहनत किया है, बट देन तुमने मेहनत किस डायरेक्शन में किया, that's a question mark, right. तुमने अपने ऊपर मेहनत नहीं किया, तुमने किसी को फंसाने में, उलझाने में किया। I am married to an abuser, exactly. ये जिससे भी उन्होंने शादी की है ना पैसे के लिए, ये एक अब्यूज़र है। You know, a very narcissistic kind of an energy. We have Ejaz, okay, ये नाम दो बार आया है, आई थिंक पाइल नंबर टू में भी ये नाम निकल के आया था। We have Reet, we have number, uh, no, this is, this is the letter L. We have N, the letter N. We have earth, तो आप या आपका पर्सन अर्थ एलिमेंट के हो सकते हो, या फिर ये queen of pentacle earth element का है, दैट्स वर्गो। ये वर्गो एनर्जी है of course, Virgo, Taurus and Virgo, Taurus and एक और है अर्थ एलिमेंट, अच्छा, Capricorn. Angel number 44, We have Swapna, Swapnil, S W A P N I L, Swapnil. We have Anand. We have number 48, angel number 48. Google कर लेना angel number meaning. We have Supriyo. Don't look for validation. या ये मैसेज आपके लिए है, ये एकदम सेपरेट आया है। You guys जिन लोग का नाम निकल के आया है, वैलिडेशन ढूंढना बंद करो, ठीक है ना। क्या मैं जो फील कर रहा हूँ वो सही है, क्या मैं जो कर रहा हूँ वो ठीक है। Stop looking for validation. We have Nikita. We have 2018, 2018, ये एंजल नंबर भी आपके लिए हो सकता है, या 2018 आपके लिए बहुत मार्किंग हो सकता है कि 2018 में कुछ हुआ था। We have राह, राहिला या Rahila, Rahila, R A H E E L A, Rahila. And we have Pratibha. ठीक है, let's get a closing message. Okay, one closing message for my pile number 3 please. We have fighting reverse. ये आपका पर्सन इस situation में ना, I feel this is, this is more like your energy. आप और इस situation में फाइट नहीं करना चाहते हो, लाइक इस कनेक्शन, इस रिलेशनशिप के लिए और फाइट नहीं करना चाहते हो। आप एक्सेप्ट कर चुके हो कि, अ, प्रॉब्ली आप इस पर्सन के साथ आपका रिलेशनशिप करना आपका ठीक नहीं होगा, because ये पर्सन की जो झुकाव है ना टॉक्सिसिटी की तरफ, ये बहुत ज़्यादा है एंड, uh, वो आपके लिए स्टैंड नहीं लेना चाहते एंड आपको भी अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते। You just coming in to ये कंक्लूजन कि चलो अब Janet मैम बताओ कि को, कौन नया पर्सन मेरे लाइफ में आ सकता है एंड मेरा फ्यूचर पार्टनर कौन होगा। That kind of energy में आप ट्रांसफॉर्म हो चुके हैं and you will be very successful in it. ठीक है, अगर आप डिसीजन लेते हो, ठीक है, कि आप इस पर्सन के साथ और, अ, इंडल्ज नहीं करोगे, इसका इंतज़ार नहीं करोगे, जस्ट फॉरगिव करके एक as an experience, part of experience, life phase समझ के आप अगर आगे बढ़ के किसी और को मौका दोगे तो आपको बहुत सक्सेस मिलेगा। ठीक है ना। It's like universe खुद भी अंडरस्टैंडिंग रख रहे हैं कि आप क्या करोगे। रिलेशनशिप दो तरफा होता है, राइट, दो लोगों से बनता है। अगर आप अकेले क-, कुछ तो यहाँ पर कर नहीं सकते, आप ऑलरेडी अपना जो भी आप करना चाहते थे कर सकते थे, आप कर चुके हो, right. And because you have changed, तो यूनिवर्स आपको किसी ऐसे पर्सन के साथ अलाइन कर देंगे जो आपके लेवल का हो या we have manifestation absolutely you have a lot of manifestation coming towards you. आपका I am hearing there is soulmates like soul family tribe जिसके साथ मिलकर के आपको बहुत सारे काम करने हैं, ठीक है ना। ये काम आपको बहुत छोटा लग सकता है, पर जो आपसे सर्विस रिसीव करेंगे वो उनके लिए ये बहुत बड़ी बात होगी, बिकॉज़ आप ऐसे लोगों को आई एम हियरिंग सर्विसेज दोगे जो बहुत लंबे समय से प्रेयर कर रहे थे कि उन्हें कोई हेल्प मिल जाए। इट्स लाइक उन्हें पकड़ लो दवाई की या खाने की ज़रूरत थी या सर के ऊपर छत नहीं था, ठीक है, और आप अपने सोल ट्राइब मेंबर्स के साथ मिल करके, ठीक है, उनके लिए कुछ करते हो, ठीक है। I am hearing pile number three कि आपके आसपास आसपास कोई ऐसा पर्सन पर्सन है, कोई गरीब पर्सन है आई एम हियरिंग जिसे सैनिटरी नैपकिन्स की ज़रूरत है। I know जब बात गरीब लोगों का आता है तो हम सबसे पहले उन्हें खाना डोनेट करते हैं, राइट, खाना, कपड़े, ये ठंडे के टाइम पे कंबल डोनेट करते हैं। बट जो विमेन है, जो औरतें हैं, उन्हें तो हर महीने पीरियड्स आता है, राइट। तो आपके घर के पास आई एम हियरिंग कि कोई लेडी है जो पीरियड्स के दौरान बहुत स्ट्रगल करती है एंड आपको उसे सैनिटरी नैपकिन डोनेट करना चाहिए। लाइक खाने वाने कपड़े के साथ उसे भी रैप करके उसे गिफ्ट कर देना चाहिए बिकॉज उसे उसकी ज़रूरत है। That's what I am hearing. Okay guys, आप लोग अपना ध्यान रखो। मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपने अगले वीडियो पे। Take care.